शरीर में सभी पोषक तत्वों की तरह विटामिन बी ट्वेल्व भी एक महत्वपूर्ण न्यूट्रिएंट है। ये शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं और डीएनए के निर्माण में मदद करता है। इसके साथ ही ये मस्तिष्क और तंत्रिका कोशिकाओं के विकास में भी सहायक है। बहुत से लोग इस महत्वपूर्ण पोषक तत्व का पर्याप्त सेवन नहीं कर पाते हैं, जिसके कारण Health संबंधी दिक्कतें शुरू होने लगती हैं। आपको बता दें, विटामिन की कमी से बॉडी का मेटाबॉलिज्म बिगड़ने लगता है। युवाओं में अगर विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो जाती है तो इससे कई गंभीर बीमारियों के होने का खतरा बढ़ जाता है। हालांकि शरीर इस विटामिन की कमी के कुछ संकेत भी देता है, लेकिन लापरवाही के कारण हम समझ नहीं पाते हैं। आज हम जानेंगे विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के कारण शरीर में किस तरह के लक्षण दिखाई देने लगते हैं। इसलिए समय रहते इन लक्षणों को पहचानना जरूरी है। बॉडी में विटामिन बी की विशेष कमी होने का सबसे पहला संकेत है थकावट और कमजोरी लगना। अगर किसी के शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की मात्रा काफ़ी कम है तो व्यक्ति के शरीर में खून की कमी सबसे पहले होगी। खून की मात्रा कम होने से व्यक्ति हर समय थका हुआ और कमजोरी महसूस करेगा। व्यक्ति में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी होने पर उसमें चिड़चिड़ापन भी काफ़ी हद तक देखा जा सकता है, क्योंकि शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व का अभाव आपके मानसिक स्थिति पर प्रभाव डालता है, जिससे व्यक्ति में चिड़चिड़ापन और हर समय उदासी छाई रहती है। जिन लोगों के शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की खास कमी होती है, उनके पैरों और हाथों में सूजन, दर्द की समस्या बनी रहती है। ऐसे में उनके पैरों में खासकर दर्द महसूस होता है। विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से नसों की दिक्कत बनी रहती है। व्यक्ति के शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी होने पर उसे चक्कर भी आता है। ये खून की कमी के कारण होता है। इसे अनीमिया की समस्या भी कहते हैं। दरअसल खून में लाल रक्त कोशिकाओं की कमी से अनीमिया की बीमारी होती है। इतना ही नहीं, व्यक्ति दिल का रोगी भी बन सकता है।